स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम साथियों का आपके अपने YouTube channel MSA study talks पर। तो झारखंड में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया से जुड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी की जानते भी होंगे कि जो झारखंड में जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई है, छब्बीस हज़ार शिक्षक भर्ती, जिसमें सीआरपी बीआरपी मामले पर, आरक्षण मामले पर जो सुनवाई हो रही थी, उसके बाद हाईकोर्ट की तरफ से जो है रोक लगा दी गई थी और उसके बाद जेएसएससी की तरफ से भी इस पर जो है फ़िलहाल के लिए स्थगित किया हुआ है। तो इसी को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है कि फिर से अब इसका जो है आवेदन शुरू होगा और जो छब्बीस हज़ार शिक्षक भर्ती जो शुरू हुई है वो फिर से शुरू होगा। और इसको लेकर देखिए बड़ी अपडेट आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़, जिसमें आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे बीआरपी सीआरपी के शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में आरक्षण के मामले में उच्च न्यायालय ने सरकार द्वारा डाली गई रिव्यू पिटीशन पर सुनवाई करते हुए नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगी रोक को हटाने का आदेश जारी किया है। तो पिछले सुनवाई में झारखंड हाईकोर्ट के द्वारा झारखंड में छब्बीस हज़ार नए शिक्षकों की भर्ती जो होने वाली है उस पर रोक लगा लगा दी गई थी, लेकिन अब उस पर जो रोक लगी हुई थी उसको हटा दिया गया है। और साथ ही उच्च न्यायालय की तरफ से ये कहा गया है, हाईकोर्ट की तरफ से, कि इतनी बड़ी प्रक्रिया में नियुक्ति पर रोक राज्य में बेरोजगारी को बढ़ावा देगी। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि वैसे बीआरपी, सीआरपी और कस्तूरबा कर्मी जिन्होंने उच्च न्यायालय में आरक्षण हेतु याचिका डाली है उन पर विचार किया जाएगा एवं जितने याचिका करता है उतने सीट को तत्काल आरक्षित श्रेणी में रिजर्व रखा जाएगा। तो बहुत बड़ी अपडेट है, ब्रेकिंग न्यूज़ है आज का कि जो छब्बीस हज़ार शिक्षक भर्ती शुरू हुई है वो जो है एक बार फिर से शुरू होगा। हालांकि आप सभी जानते भी होंगे सीटेट और सीटेट पास की मान्यता और नए jtet की मांग को लेकर ऑलरेडी हाईकोर्ट में जो है रिजर्व है फैसला और अभी तक उसका फैसला नहीं आया है। और इस तरह से झारखंड में जो नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हुई थी उस पर रो लगी रोक को हटा दिया गया है। लेकिन आने वाले दिनों में जो छब्बीस हज़ार शिक्षक भर्ती में सीटेट पास की मान्यता की मांग है और नए jtet की मांग है उस पर भी फैसला आना है। तो चैनल के साथ बने रहिएगा, जैसे जैसे जो भी अपडेट आएगा आप लोग अपडेट करते रहेंगे। तो जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे केस टाइप है, डब्ल्यूपीसी फिलिंग नंबर भी दिया हुआ है, साथ ही सीएनआर नंबर भी दिया हुआ है। और यहाँ पे फर्स्ट हियरिंग डेट के नीचे देखिए नेक्स्ट हियरिंग डेट जो है फिफ्थ अक्टूबर 2023 था, यानी आज के दिन में ये सुनवाई हुई है। और इस पर जो रोक लगी हुई थी झारखंड में शिक्षक प्रक्रिया प्रक्रिया छब्बीस हज़ार को लेकर, वहाँ पे यहाँ पे जो है B R P C R P मामले पर यह कहा गया है कि इन पर अलग से जो है यहाँ पे निर्णय आने वाले हैं, बाद बा, बाद में इसके बारे में जो है फैसला होगा। लेकिन अभी के जो रोक लगी हुई है उसको हटा दिया गया है, यानी जो फॉर्म अप्लाई चल रहा था, आवेदन चल रहा था और जेएसएससी ने बाद में रोक लगने के बाद हाईकोर्ट की तरफ से रोक लगा दी गई थी, तो उन्होंने क्या किया था उसको स्थगित भी कर दिया था और फिर से दोबारा से फॉर्म अप्लाई होगा। लेकिन अभी भी सीटेट पास की मान्यता और jtet को लेकर कोई फैसला नहीं आया है, तो हम लोग को वेट करना है जब तक हाईकोर्ट की तरफ से फैसला आ जाता है तो आप लोग अपडेट करते रहेंगे। चैनल के साथ बने रहेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।